आज हम परिफेरर डिवाइस के बाले में पढ़ेंगे परिफेरर डिवाइस को दो मागों बाटा गए इंपूज और सबसे पहले हम जानेंगे कि इनकूद इवाइस किसे कहते हैं तो इसे पहले हम इनकूद इवाइस में सबसे इंपोर्टेंट इनकी की बारे में आज़ रूख पढ़ेंगे कीबोड जो की एक डेटा देने के लिए बहुत लिए इंपोर्टेंट इसके मजब से अनों को डेटा कम्ट्र को दिया जाता है कीबोड सबसे पहले क्यूशन होता है कि कीबोड कहते किसको है तो कीबोड इस अप्राइब इनकूद इवाइस वीच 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 जानेंगे किबोड में कितने प्रकार के बचन वाइब एक पर यह जानेंगे कीबोड में कितने परकार के बटन होते हैं तो इस चीज के बारे में सबसे पहले हम लोग जाने हैं कि कीवोड इंट इंटू इन भाग में बाटा गया है तो जिस पहले लोग जाने कि कि अलफाबेटी के बारे में जो कि allPHABETIC KEY A से लेकर J तग हुआ है ठीकर A से Z तक जो भी की रहता की बूड के भॉड किया है दूसरा NUMERY KEY जो 0 से लेकर 9 तक रहता है । कि कहा जाता है तृसरा FUNSURAL KEY जो A FUNSURAL KEY जो F 12 तक रहता है FUNSURAL KEY BESICALLY यूस किया जाता है आपको अनौदर अगर नॉटबट के अंदर करें नॉटबट के अंदर करें टाइम आता है लिए फॉस्टनल की का यूज़ अलग-अलग है लेकिन बेसिकली इस की का टोटल की का एफ़ोन से लेकर एक वेल तका यूज़ आपका टैली के अंदर है जो आगे हम चलते आगे के वीडियो में इस चीज़ के बारे में हम डिफाइन करेंगे अग्ला है इस पेसल की में वैसे किया जाते है जैसे क्याप्स लॉक्त इंटर अल्ड विंडोस प्रिंटर स्की डिलीट अस्पेस बार बहुत सार टैब इसका पहुत सारे ऐसे की हैं जो सिंटड आपल केस्ती लोहवर केश में लिखने के लिए होता है स्म Manchester λ अगला है जब एक से अधिक की आपस में जुड़ते हैं उस की को कहा जाता है जैसे कि अगर आप से पुछा जा स्पेसिल की है लेकिन अगर अगर प्रस एक फॉर पूल से की है जब यह दोनों आपस में जूड़ जाते हैं अल्ट बडन का पूरा नाम अल्ट नेटिव की होता है और प्लस एफोर जब अधिक को भी दमाते हैं साथ में और एक साथ यूज़ करते हैं तो इस की को क्या कहा जाता है इस कम्विनेशन की के लिदर एक से अधिक की का रानँ से इन कहा जाता है के लिए सब्केशन के अंदर आते हैं ये आते हैं तो इस तरीके से की को पाटिशन किया गया है шे वागों में अर्फाबी crystal के और और कमिनिकेशन और ज्यादा आपको ज़नकारी चाहते हैं किसी भी तॉपिक में आप मुझे आपके विमें लेकिंट साथ के- झाल झाल